नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeep chauhan और आप देख रहे हैं मेरा चैनल खबरहाट। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी और उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब भी करना पड़ेगा। दोस्तों, अंग्रेजी में एक शब्द है मूव ऑन, यानी जो पल बीत गया उसको वहीं छोड़ के आगे निकलना चाहिए। जो क्षण बीत गया, जो उसकी यादें हैं, जो घटना है, उसे वहीं पर छोड़कर आगे चला जाना चाहिए। उनकी सुनहरी यादें लेकर आगे बढ़ना चाहिए जीवन में। राजनीति में भी कुछ ऐसा ही है। हर पार्टी को अपना पिछला इतिहास पीछे छोड़कर आगे चलना पड़ता है, तभी आप जिंदा रह सकते हैं। लेकिन कांग्रेस के साथ पिछले कई सालों से, तकरीबन 9 सालों से अगर कहूँ स्पेसिफिकली, तो ऐसा लग रहा था कि कांग्रेस अपने ग्लोरियस पास्ट में कहीं ना कहीं अटक के रह गई है। पिछले 9 सालों में तो ऐसा लग रहा था कि 2014 में कांग्रेस पार्टी को ऐसा झटका लगा है कि वो अपने भूतकाल से निकल ही नहीं पा रही और भविष्य की तरफ देख ही नहीं पा रही। इसलिए लोगों ने कांग्रेस को राइट ऑफ करना शुरू कर दिया था। इसलिए अरविंद केजरीवाल जैसे लोग कहने लगे थे कि कांग्रेस की बात करना बेकार है, कांग्रेस पे बात करके टाइम फजूल में वेस्ट करना बेकार है। लेकिन 7 सितंबर 2022 के बाद, जी हाँ, दिन याद रखिएगा, 7 सितंबर 2022 के बाद कांग्रेस ने अब सीख लिया है कि मूव ऑन कैसे किया जाता है। ना सिर्फ मूव ऑन करना सीख लिया, बल्कि कांग्रेस पार्टी ने यह सीख लिया कि औरों से आगे कैसे रहा जाता है, यानी अहेड ऑफ द अदर्स जिसको कहते हैं ना, कंपटीशन में औरों से एक चाल आगे कैसे रहा जाता है, ये कांग्रेस ने सीख लिया है 7 सितंबर 2022 के बाद। ये वही दिन है जिस दिन राहुल गांधी ने कन्याकुमारी से भारत जोड़ो यात्रा शुरू की थी। इतने कम वक्त में, 9 साल 9 महीने के वक्त में पार्टी में कितना बदलाव आ सकता है, पार्टी में कितना जोश आ सकता है और सिर्फ 2 विधानसभा चुनाव की जीतें आपकी पार्टी को कहां से कहां पहुंचा सकती है, इसका जीता जागता उदाहरण कांग्रेस बन गई है। अब कांग्रेस में इतना जोश है, कांग्रेस में इतनी फॉरवर्ड प्लानिंग चल रही है कि राहुल गांधी जैसा बड़ा नेता जो अक्सर इस तरह के प्रेडिक्शन वाली बातों से दूर रहता था, अब राहुल गांधी जैसा नेता भी कहने लगा है कि Karnataka में जिस तरह की हमने परफॉर्मेंस की है, उसके बाद मध्य प्रदेश में कम से कम 150 सीटें कांग्रेस की जीतना तय है।
अभी हमारा डिस्कशन हुआ, लंबा लंबा चौड़ा डिस्कशन हुआ और हमारी इंटरनल असेसमेंट है कि 100, 136, 136 मिली Karnataka में। हमारा इंटरनल असेसमेंट है कि हमें एमपी में 150 मिलने जा रही है। तो Karnataka में जो किया उसको हम रिपीट उसको हम रिपीट करने जा रहे हैं। Thank you.
जी हाँ, थोड़ा सा होता है कि जब चुनावी मोड में जब कोई जाता है तो राहुल गांधी ने Karnataka में भी डेढ़ सौ सीटों का आह्वान किया था, लेकिन अक्सर राहुल गांधी चुनाव से पहले ही इस तरह की कैलकुलेशन या इस तरह के एक दावे करने या आंकड़ा देने से बचते थे। वो अक्सर ये करते, ये कहते थे कि bjp को हराया जा सकता है या कहते थे Congress अच्छा परफॉर्म करेगी, लेकिन कभी आंकड़ों पे नहीं जाते थे। अब राहुल गांधी Karnataka के बाद मध्य प्रदेश को लेकर आंकड़ा बाकायदा दे रहे हैं आपको। अब राहुल गांधी ने इतना बड़ा दावा किया है तो क्या ये दावा हवा हवाई है या इसके पीछे कुछ वजन भी है? अगर आप इन सारी चीज़ों को एनालाइज करेंगे तो समझ में आता है कि राहुल गांधी के दावे के पीछे क्या वजह है या इस दावे में कितना दम है। अब राहुल गांधी के इस दावे की शायद सबसे बड़ी वजह तो यही है कि जो Congress ने, मैंने कहा, मूव ऑन करना सीख लिया है और अपने प्रतिद्वंदियों से आगे एक कदम आगे रहना सीख लिया है, जिसका उदाहरण आज दिल्ली में देखने को मिला। देखिए, आपको मालूम है पिछले तीन चार दिन से नए संसद भवन के उद्घाटन को लेकर जो भी ड्रामा चल रहा है, Congress उसकी धुरी में रही है। जो इक्कीस पार्टियों ने उसका बहिष्कार किया, Congress उसके सेंटर ऑफ द स्टेज रही है। Congress को शाबाशी भी मिली, Congress ने किसी का, किसी ने Congress का समर्थन किया, किसी ने Congress को कहा कि नहीं ये गलत किया विपक्ष ने, लेकिन जो भी है वो कल मामला खत्म। Congress ने कल की बात को कल छोड़ के मूव ऑन करना शुरू कर दिया है। Congress वहीं पर अटकी नहीं रह गई कि जहां पर जी राष्ट्रपति का अपमान किया गया है या जो संसद में हुआ है वो राज्य राज्य अभिषेक हुआ है, लोकतंत्र का स्थापना नहीं हुई, फलां फलां फलां, इस तरह की चीज़ों से वो रहेगा, लेकिन मूव ऑन करना भी सीख लिया है। और आज पूरा दिन बहुत समय बाद दिल्ली में Congress हेडक्वार्टर पे खूब गहमा गहमी रही। आज mallikarjun kharge और उस पहले राहुल गांधी भी उनके साथ थे, mallikarjun kharge के साथ, और के सी वेणुगोपाल ने बहुत अहम बैठकें करी। इन्हीं बैठकों के नतीजों के आधार पर शायद राहुल गांधी ने वो दावा किया है। पहली बैठक थी पंजाब के जो नेता हैं, पंजाब की यूनिट है, उनके साथ mallikarjun kharge, rahul gandhi और के सी वेणुगोपाल की। और उसके बाद दूसरी बैठक थी दिल्ली यूनिट के साथ, और दोनों में मुद्दा एक ही था। मुद्दा ये था कि क्या पार्टी किसी भी हालत में आम आदमी पार्टी के साथ जा सकती है, क्या चौबीस में आम आदमी पार्टी के साथ जा सकती है, या उससे पहले जो संसद में दिल्ली को लेकर जो ऑर्डिनेंस सरकार ने सरकार ने जारी किया है, उस ऑर्डिनेंस में Congress पार्टी को क्या आम आदमी पार्टी के समर्थन में जाना चाहिए। इन दोनों चीज़ों को लेकर बैठक थी। हालांकि नेताओं ने यह नहीं कहा कि इस बैठक में क्या नतीजा निकला, लेकिन सूत्रों का ये कहना है कि दोनों ही राज्य की यूनिट, वो चाहे दिल्ली हो चाहे पंजाब हो, वो चाहती हैं एक सुर में, या ज़्यादातर नेताओं ने ये कहा कि हमें आम आदमी पार्टी के साथ नहीं जाना चाहिए, Congress को आम आदमी पार्टी से दूरी बनाए रखनी चाहिए, क्योंकि अगर आम आदमी पार्टी के साथ गए तो फिर दूसरे राज्यों पर असर पड़ेगा। और दूसरी बात, जिन राज्यों में आम आदमी पार्टी के साथ हमारा मुकाबला है वहाँ दरअसल मुकाबला सीधा कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच में ही है। तो जो ज़मीन उन्होंने कांग्रेस की छीनी है वो हमेशा के लिए छीन जाएगी, ये भी डर सता रहा है। लेकिन कुछ नेताओं का ये भी कहना था कि ऑर्डिनेंस के मामले में संसद में कांग्रेस आम आदमी पार्टी का साथ दे सकती है, लेकिन 24 को लेकर कोई गठबंधन आम आदमी के साथ नहीं हो सकता, जो काफ़ी हद तक वाजिब भी लगता है। फिर अगली मीटिंग जो होती है वो होती है मध्य प्रदेश को लेकर, जिसमें कमलनाथ और राज्य प्रभारी हों और कई नेता मौजूद थे, जिसके बाद राहुल गांधी ने 150 सीटों का दावा किया। कहा जा रहा है कि उस मीटिंग में यह तय हुआ कि कांग्रेस किन मुद्दों को लेकर आगे बढ़ेगी मध्य प्रदेश में और किन मुद्दों से बचेगी, क्योंकि मध्य प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां पर कांग्रेस को ये लग रहा है कि वहां की वहां bjp को पटखनी देना बहुत आसान है। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस एडवांटेज में है, ये मैं हमेशा कहता हूं और सब मानते हैं इस चीज़ को। मध्य प्रदेश में आपसे सरकार छीनी थी bjp ने, Karnataka की तरह bjp से वो स्टेट आपको वापस छीननी है। अब Karnataka के नतीजों के बाद मध्य प्रदेश कांग्रेस के लिए थोड़ा सा और ज़्यादा आसान लग रहा है और bjp के लिए थोड़ा मुश्किल लग रहा है। उसकी वजह यह है कि Karnataka से ज़्यादा एंटी इनकम्बेंसी bjp के खिलाफ मध्य प्रदेश में है। लगातार इतने सालों से शिवराज सिंह चौहान वहाँ मुख्यमंत्री है। नंबर दो नंबर दो है कि Karnataka ऐसा राज्य है जहाँ पर कांग्रेस में कोई गुटबाजी नहीं है, फिलहाल बड़े लेवल पे नहीं दिख रही। कमलनाथ पहले नंबर के नेता वहां साफ दिख रहे हैं और दिग्विजय सिंह उनका साथ दे रहे हैं नंबर टू पे रहकर, यानी कि वहां पर सिद्धारमैया और डी के शिवकुमार जैसा भी मामला नहीं है, उनसे भी आसान है। वहां पर कांग्रेस को इस सर, इस सिरदर्दी से नहीं निपटना पड़ेगा। तीसरी बात यह कि कमलनाथ सुलझे हुए नेता हैं, कमलनाथ ज़मीनी हकीकत जानते हैं। कमलनाथ ने पिछले एक साल से काफ़ी हद तक प्लान तैयार कर रखा है कि वहाँ पर किस तरह से bjp किन जगहों पर कमज़ोर दिखती है और कहाँ पर उस पर वार किया जा सकता है। चौथा, जो सोशल मीडिया को लेकर या कैंपेन को लेकर जो Karnataka में जिस तरह से पूरी रणनीति रही कांग्रेस की, वो पूरी रणनीति को सुधार के साथ पार्टी मध्य प्रदेश में उतारने वाली है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए मुझे लगता है राहुल गांधी ने ये दावा किया है और राहुल गांधी के इस दावे के पीछे अगर आप इन बातों का विश्लेषण करें तो वज़न भी लगता है। अब अगर चौथी बैठक की बात करें जो राजस्थान को लेकर हुई और जिसको लेकर सबकी निगाहें हैं, वहां पर mallikarjun kharge ने अशोक गहलोत और सचिन पायलट से मुलाकात करनी है। अब शायद जब आप वीडियो देख रहे हो तब वो मुलाकात चल रही होगी शायद, क्योंकि अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो अभी मुलाकात शुरू नहीं हुई थी। लेकिन बहरहाल बैठक हुई या कल हो, जो भी है, बैठक का होना बहुत अहम है। बैठक क्योंकि राजस्थान एक ऐसा राज्य है जहां ये लग रहा था कि कांग्रेस क्यों फैसला नहीं ले रही, लेकिन अब खबरें ये आ रही कि mallikarjun kharge ने तय कर लिया है कि वो इस मामले को सुलझा के ही रहेंगे। अब कुछ शर्तें रखी जाएगी दोनों तरफ, गहलोत के पास भी और सचिन पायलट के पास भी। खड़गे ने जो संकेत दिए हैं, जिस खेमे को वो शर्तें मंजूर होगी वो आगे चलेगा, अगर जिन्हें नहीं मंजूर है खास करके सचिन पायलट के लिए, तो शायद उन्हें ये इशारा भी दे सक, दिया जा सकता है कि फिर आपकी मर्जी है। वहाँ पर राजस्थान में ये समस्या सुलझाना क्यों ज़रूरी हो गया था, वो इसलिए कि bjp के अंदर से जो खबरें आ रही है, जिस हिसाब से bjp के अंदर से ये आवाज़ें उठने लगी हैं कि जो सचिन पायलट मांग कर रहे हैं वसुंधरा राजे के खिलाफ इंक्वायरी करने की, उसको bjp के लोग समर्थन करने लगे हैं। यानी कि इनडायरेक्टली दिल्ली के इशारे पर वसुंधरा राजे को bjp में साइडलाइन किया जा रहा है। अब अगर bjp में वसुंधरा राजे साइडलाइन होती है तो मैंने पहले भी कहा था कि माना यह जाता है कि वसुंधरा राजे एक चुनाव bjp को हराने का, जी हाँ, bjp को एक चुनाव हराने का मादा रखती है। अब ऐसे में अगर वसुंधरा को bjp साइडलाइन करती है तो कांग्रेस के लिए राह आसान हो, हो जाती है, बशर्ते है कांग्रेस अपने घर का जो जो कुनबा है उसको ठीक कर ले। इसलिए खड़गे साहब ने बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग आज रखी है और इसमें तय होना है कि राजस्थान में दरअसल कांग्रेस आगे कैसे जाएगी और क्या होने वाला है राजस्थान में कांग्रेस का, इस मीटिंग पर बहुत निर्भर करता है। खैर, ये सारी मीटिंगें मैंने आपको बताई। अब इन सब चीज़ों का अगर विश्लेषण किया जाए तो देखिए, विश्लेषणों के विश्लेषण में ये होगा कि मीटिंगें तो बहुत होती हैं, हर पार्टी में होती है, लेकिन इन अब अचानक से कांग्रेस इतनी तेज़ तर्रार कैसे हो गई, इसका सबसे बड़ा क्रेडिट मैं दूंगा mallikarjun kharge को। जी हाँ, mallikarjun kharge जब से अध्यक्ष बने हैं, आपने एक चीज़ नोट की होगी कि कांग्रेस में अब फैसले फटाफट होने लगे हैं। अब हाई कमान के सहारे छोड़कर फैसले लंबे नहीं लटकाए जाते। अब जो होता है तुरंत होती है, जो भी होना है हाँ या ना, इधर या उधर, लेकिन फैसला ज़रूर होता है। अब चीज़ों को लटकाया नहीं जाता है। एक तो mallikarjun kharge के आने से ये फ़ायदा हो गया। दूसरा, राहुल गांधी जब और गांधी परिवार या सोनिया गांधी तो हेल्थ की वजह से खैर साइड होगी, जब राहुल गांधी ये जो संगठन की जिम्मेदारियों से जब से अलग हुए हैं ना, तो राहुल गांधी एक अलग से आज़ाद पंछी जैसे नज़र आ रहे हैं। यानी कि जब वो संगठन से अलग है तो अपनी राय भी, ये माना जा रहा है कि राय भी खुल के दे रहे हैं। पहले जब वो संगठन की जिम्मेवारी में थे तो अपनी राय को कई बार खुल के नहीं बोलते थे, उन्हें लगता था कि कहीं कुछ लोग नाराज़ ना हो जाए, क्योंकि उनके खिलाफ पहले आपको मालूम है एक जी ट्वेंटी थ्री ग्रुप नाम का खड़ा था। लेकिन अब राहुल गांधी खुल के राय देने लगे हैं। अब राहुल गांधी के खुल के राय देने से क्या होता है कि mallikarjun kharge को भी फैसले लेना आसान हो रहा है। इसलिए कांग्रेस मूव ऑन करना सीख गई है। इसलिए कांग्रेस अब अपनी प्रतिद्वंदी bjp से एक कदम आगे रहने लगी है।
अब इसको इस पहलू से भी देखा जा सकता है कि कांग्रेस के लिए दूसरों से एक कदम आगे रहना इसलिए भी ज़रूरी है कि आपको मालूम है कि जो विपक्षी एकता की धुरी बनाई जा रही है 12 तारीख को, उसको लेकर पटना में अहम बैठक होनी है, जिसमें राहुल गांधी भी होंगे, जिसमें mallikarjun kharge भी होंगे। उम्मीद की जा रही है कि उसमें ममता बनर्जी भी आएंगी, अरविंद केजरीवाल भी आएंगे, केसीआर भी आ सकते हैं, बाकी नीतीश कुमार, अखिलेश यादव और तेजस्वी यादव, ये सब तो हैं ही हैं। अब ऐसे में अगर विपक्ष की एक धुरी बनना है, विपक्ष में आपको एक मेन लीड बनना है, तो कांग्रेस को अपने घर के मामले पहले सुलटाने पड़ेंगे और कांग्रेस को अपनी रणनीति पहले तैयार करनी होगी। क्योंकि मैं फिर इस बात का फर्म बिलीवर हूं कि इन पांच राज्यों के चुनाव में अगर कांग्रेस ने तीन राज्य भी जीत लिए तो आप ये मान के चलिए कि हर विपक्षी पार्टी झक मार के कांग्रेस के पीछे आएगी, जिसको bjp के खिलाफ लड़ना है, या जो मायावती जैसी जो bjp की गोद में जाके बैठ चुकी है वो तो नहीं आएंगी, लेकिन जिसको bjp से सचमुच को लड़ना है वो कांग्रेस के पीछे अपने आप लामबंद होंगी। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि कांग्रेस कम से कम पाँच में से तीन चुनाव जीते। अब अगर तीन जीत जाती है तो जाहिर सी बात है कांग्रेस जितनी मजबूत होती है bjp उतनी कमज़ोर होती है। क्योंकि Karnataka में आपने देख लिया कि bjp का वोट परसेंट तो उतना ही रहा, लेकिन सीटें कहाँ से कहाँ आ गई। कांग्रेस का वोट परसेंटेज पिछले चुनाव में भी bjp से ज़्यादा था, लेकिन सीटें कम थी। इस बार वोट परसेंटेज भी बढ़ा और सीटें देखिए कहाँ से कहाँ चली गई। इसलिए bjp इसलिए कमज़ोर होती है कि जो वोट कांग्रेस से नाराज़ होकर छिटक के दूसरी पार्टियों को गया था ना, वो फिर उन पार्टियों से भी जाना नाराज़ हो रहा था तो वो bjp की तरफ जा रहा था। लेकिन अब कांग्रेस का पुराना वोट जो रीजनल पार्टीज़ ने वोट खाया था, वो वोट कांग्रेस का वापस आने लगा है, कांग्रेस का वोट कंसोलिडेट होने लगा है। इसीलिए शायद कांग्रेस ने एक और चीज़ जो चलाए रखी है लगातार कि जैसे आपने पहले देखा था आपने कि bjp कांग्रेस ने हर राज्य में जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी प्रधान इस सरकार के खिलाफ। अब सरकार के जो नौ साल होने पे नौ सवाल जारी किए, उसको लेके भी देश के हर राज्य में कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता जाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, सवाल उठा रहे हैं, सरकार से जवाब मांग रहे हैं। तो ये एक रणनीति उसी का हिस्सा है कि जहां चुनाव नहीं भी है वहां के वोटों को भी कंसोलिडेट किया जाए, वहां भी जो कांग्रेस से छिटका हुआ वोट है उसको वापस लिया जाए। इसीलिए kanhaiya kumar जैसे नेताओं को फील्ड में भेजा जा रहा है और कन-, kanhaiya kumar जब बोलते हैं तो आपको मालूम है ना, फिर लोग सुनते हैं उनको। और kanhaiya kumar जब मोदी पे चुटकी लेते हैं तो वो सुनने में और ज़्यादा लोगों को पसंद आता है।
आज इन्फ्लेशन रेट का डेटा दिखा रहे थे भाजपा के एक मंत्री साहब। एक तो उनको देख करके हमको हंसी आती है, क्योंकि उनकी पूरी सरकार इस विधा पे चल रही है, त्वमेव माता पिता त्वमेव, त्वमेव बंधु सखा त्वमेव। मतलब प्रधानमंत्री सिर्फ प्रधानमंत्री नहीं है, वो प्रधानमंत्री भी हैं, राष्ट्रपति भी हैं, लोकसभा अध्यक्ष भी हैं, विदेश मंत्री भी हैं, रेल मंत्री भी हैं, वित्त मंत्री भी हैं, और कभी-कभी तो जो है ओलंपिक से मेडल लेने, लेकर के आए हुए खिलाड़ियों का मेडल लेकर के खुद खिलाड़ी भी बन जाते हैं। तो वो राजा बाबू हैं, उनको जब मन करता है वो वो बन जाते हैं। नहीं, जब कहते हैं कि देश में, देश का डंका विदेश में बज रहा है, तो मैं पूछता हूं कि विदेश मंत्री कौन है? कौन है विदेश मंत्री? लोगों को यह सवाल अपने मन में पूछना चाहिए कि 2014 में हमने प्रधानमंत्री चुना कि वास्को डिगामा चुन लिया है। यह सवाल तो पूछना चाहिए ना।
ये कांग्रेस की जो रणनीति पांच राज्यों के विधानसभा या 24 को लेके जो एक गोलबंदी की जा रही है ना कांग्रेस की तरफ से, इसमें हमें एक चीज़ और नहीं भूलनी चाहिए कि इम्पोर्टेंट एक चीज़ और कांग्रेस के सामने है, वो है राहुल गांधी का कल से शुरू होने वाला अमेरिका दौरा। इस यूएस दौरे पर भी कांग्रेस की निगाहें हैं, सरकार की निगाहें हैं, पूरे विपक्ष की निगाहें हैं, क्योंकि एक यूनाइटेड किंगडम के दौरे ने जो इस देश में बवाल मचा दिया था, राहुल गांधी के खिलाफ सरकार ने जो है आनन फानन में ऐसी ऐसी कार्रवाई कर दी कि सरकार को फ़ायदे की जगह नुकसान ही नुकसान हो गया और राहुल गांधी को जो पॉपुलैरिटी चार्ट है उसमें कहीं से कहीं पहुंचा दिया। अब यूएस दौरे पे भी सबकी नज़र है कि राहुल गांधी अब जिस तरह से खुल के बोलते हैं वो तो चुप रहेंगे नहीं। अब डर सरकार को यह है कि ना जाने राहुल गांधी क्या क्या बोलेंगे, क्योंकि उसके बाद जाना किसको है, प्रधानमंत्री मोदी को। अब यूएस में तो जब भी आपके सामने जाएंगे प्रेस सवाल पूछेगी, अब सवाल के जवाब देना प्रधानमंत्री मोदी को आता नहीं है। तो ऐसे में दुविधा में सरकार पड़ी है कि राहुल गांधी ना जाने क्या क्या करेंगे। अब उन सब चीज़ों से भी जो निकलेगा वो कांग्रेस को फ़ायदा ही पहुंचाएगा। इसलिए एक ये भी अहम जो घटना है अभी कांग्रेस के अगले प्लान के लिए बहुत ज़रूरी होने वाली है। तो कांग्रेस को इस चीज़ को लेकर भी कांग्रेस बड़ी आशान्वित है और बड़ी निगाहों से देख रही है कि राहुल गांधी का दौरा क्या है। माना तो ये जा रहा है कि शायद राहुल गांधी कुछ दिनों बाद फिर ऑस्ट्रेलिया या फिर कनाडा, इन दोनों देशों के दौरे पे भी जा सकते हैं, ताकि वहाँ भी जो एक्चुअल में जो ओवरसीज़ कांग्रेस है ना, जो कांग्रेस के लिए एक्चुअल में फाइनेंस का बहुत बढ़िया एक रीढ़ की हड्डी थी, उसको मजबूत करने की कोशिश कर ली। इसलिए राहुल गांधी के विदेशी दौरे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ऐसे में कि ताकि कांग्रेस की जो ओवरसीज़ कांग्रेस जो इकाई है वो मजबूत हो और उससे पार्टी को फ़ायदा हो। तो ये कांग्रेस की जो मूव ऑन पॉलिसी है ना, ये पार्टी को बहुत फ़ायदा पहुंचाने वाली है। और इसी मूव ऑन पॉलिसी से इंस्पायर होकर मैंने भी आज ये वीडियो बनाया है, क्योंकि पिछले तीन चार दिनों से मैं भी लगातार संसद के उद्घाटन को लेकर सरकार जिस तरह से लोकतंत्र की हत्या कर रही है या लोकतंत्र का मजाक उड़ा रही है, उसको लेकर वीडियो बना रहा था। फिर मैंने सोचा कि उस सरकार पर ज़्यादा वक्त बर्बाद करने से क्या फ़ायदा जिसके कान पर जूं तक नहीं रेंगती, क्यों ना ऐसी चीज़ों पे अपना वक्त, अपनी एनर्जी लगाई जाए जो आगे भविष्य में आपको सुनहरा रास्ता या अच्छा रास्ता दिखाए। तो इसलिए मैंने भी आज उस मुद्दे से मूव ऑन करके अब कांग्रेस की तरफ, अपने पुराने सब्जेक्ट की तरफ मुड़े हैं। और उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट आप भी कीजिएगा कि कांग्रेस की मूव ऑन पॉलिसी आपको कैसी लगी। नमस्कार।